Everyone, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो होने वाली काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और आजकल सभी को इस वीडियो की ज़रूरत है और 100% इफेक्टिव है। मैंने खुद पे ट्राई किया है और पूरा फ़ायदा होने के बाद ही आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि मैम आपका हेयर तो बहुत ज़्यादा झड़ चुका था, बहुत पतला था, कैसे अपने बालों का वॉल्यूम बढ़ाया, कैसे ठीक किया, तो उसके वो सीक्रेट मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरीके की न्यू न्यू वीडियो की अपडेट आप लोगों से मिस ना हो। तो वो सीक्रेट क्या है गाइस, मैं आप लोगों के साथ बताने वाली हूँ। इंस्टा आईडी preet tiwari 24 है। रील्स वीडियो देखने के लिए please go to my insta ID preet tiwari 24 and hairstyle की वीडियोज़ देखने के लिए फर्स्ट चैनल पे जा सकते हो, वहाँ पे hairstyle की अमेजिंग वीडियोज़ मिलती है और यहाँ पे आपको ब्यूटी सीक्रेट से रिलेटेड ऑल वीडियोज़ मिलेंगी। तो चलिए hairstyle को जो सीक्रेट है वो मैं शेयर कर दूँ। सबसे पहले हेयर फॉल कैसे कंट्रोल कर सकते हो, अपने बालों को फिर से पहले की तरह ग्रोथ दे सकते हो। अगर आप मेरे चैनल पे लॉन्ग टाइम से जुड़े हुए हो तो आपको पता होगा कि मैं हर 1-2 मंथ में अपने हेयर कट करते रहती हूँ, इसीलिए मेरे बालों की लेंथ नहीं है। और बहुत पहले आप मुझे देखते होंगे तो ये भी पता होगा कि मेरे स्कैल्प पे एक टाइम था जब मेरे बाल बहुत ज़्यादा झड़ चुके थे, यहाँ से मेरी स्कैल्प भी दिखती थी, बट कैसे मैंने ग्रोथ मेंटेन किया एंड वॉल्यूम भी अच्छी हो गई। तो चलिए सीक्रेट शेयर करती हूँ। आप कोई भी ऑयल ले सकते हो, मैं बोलूँगी कि कोकोनट ऑयल लीजिएगा। मैंने यहाँ पे निहाल का कोकोनट ऑयल लिया है, छोटा सा फाइल लिया। अपने बालों के वॉल्यूम एंड लेंथ के हिसाब से आप कोकोनट ऑयल ले लीजिएगा। तो मैंने इतना सा लिया है। काफ़ी टाइम हो गया मुझे ऑयलिंग किए हुए बालों में, जिसकी वजह से मेरे बाल काफ़ी रफ भी दिख रहे होंगे। अब जो चीज़ इसमें मिलानी है वो मैं बताने वाली हूँ। अगर हल्का फुल्का हेयर फॉल हो रहा है तो इससे कंट्रोल हो जाएगा, अदरवाइज आप इसमें 1 से 2 विटामिन ई की कैप्सूल्स डाल के और मसाज कीजिएगा। ये है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन आपको कहीं भी कॉस्मेटिक शॉप पे मिल जाएगा या मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। आप इसको ज़्यादा नहीं यूज करना है, गर्मी का टाइम चल रहा है, ज़्यादा यूज करोगे तो ग्लिसरीन गर्म होता है जो कि और इसका एक और बहुत बड़ा फ़ायदा है जो कि मैं बाद में आपको शेयर करूँगी स्किन के लिए। इस वीडियो में सिर्फ हेयर की बात करते हैं, दूसरे टॉपिक पे नहीं जाएंगे। तो अगर आपका बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, हेयर ग्रोथ नहीं होता है, बालों में बाल बहुत ज़्यादा उलझते हैं, तो आपको ये टिप्स फॉलो करना है। तो नारियल तेल ले लिया है, ग्लिसरीन का 10 बूंद कम से कम कोकोनट ऑयल में ऐड कर लेना है। ओके, तो यहाँ पे मेरे 10 बूंद हो चुके हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम लोग। और हाँ, बहुत ज़्यादा हेयर फॉल है तो आप इसमें 2 विटामिन ई की कैप्सूल डाल के देखिएगा, आपको 1 से 2 यूज में ही काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा एंड काफ़ी ज़्यादा आप यूज़ कीजिएगा, ट्राई कीजिए और फिर मेरे को बताइएगा। और आपके बालों में जैसे हल्का फुल्का हेयर फॉल होता है बट बहुत ज़्यादा फ्रिजनेस रहती है, बहुत ज़्यादा बाल उलझते हैं, तो आप ग्लिसरीन एंड कोकोनट ऑयल को मिक्स करके अपने जड़ों से लेके टिप्स तक अच्छे से मसाज कीजिए।
और अपने बालों को बिल्कुल नए तरीके से दोबारा से नई जान मिलेगी आपके बालों को और आपके बाल तेज़ी से ग्रोथ होंगे। एंड जो भी रफनेस है, ड्राइनेस है, बाल बहुत उलझते हैं, सारी प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएंगी। और लगाने के बाद से अच्छे से मसाज कीजिए। आप जब भी ये ऑयल यूज करोगे इसको आप 1 डे बालों में रहने दीजिएगा, ज़्यादा देर तक बालों में तेल को नहीं रखना चाहिए, जिसे कि ज़्यादा मिट्टी धूल अब्जॉर्ब करता है, जिससे आपका हेयर फॉल हो सकता है। आप बालों में तेल 24 घंटे या फिर अगर आप तेल नहीं रखना पसंद नहीं है, गर्मी का सीज़न है, तो आप 1 से 2 घंटे में हेयर वॉश कर सकते हो। तो अच्छे से जड़ों में आप किसी की हेल्प लेके भी लगा सकते हो। इस तरीके से करके अच्छे से मसाज करोगे और आप धीरे धीरे देखोगे आपके बालों की ग्रोथ, वॉल्यूम सब कुछ बहुत ज़्यादा पहले के हिसाब से सुधर जाएगी। अगर बालों में बहुत ज़्यादा फ्रिजनेस रहती है, बाल बहुत ज़्यादा रफ दिखते हैं या फिर उलझते हैं, तो लेंथ में भी इस तेल को बहुत ज़्यादा अच्छे से अप्लाई कीजिएगा। I hope कि आपको क्लियर दिख रहा होगा गाइस। तो मेरे को अभी थोड़ा सा और तेल की ज़रूरत है, तो मैं इसको फिर से कटोरी में अपने ले ले रही हूँ। और तेल डालने के बाद से ग्लिसरीन की 8-10 बूंदें और डालूंगी मैं। तो जिनको भी डाउट था कि मेरे बालों की ग्रोथ कैसे ठीक हो गई, कैसे मेरे बाल वापस से घने हो गए, तो यही सीक्रेट है जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो आप इसको हमेशा यूज करोगे तो आपको दिखेगा कि आपके बाल धीरे धीरे झड़ने भी काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे एंड जो वॉल्यूम है, लेंथ है, वो भी जल्दी जल्दी बढ़ने लग जाएगी। तो इसको मैंने अच्छे से लगा लिया है अपने बालों में और अच्छे से मसाज करना है। अच्छे से लगा के मैं इसको रात भर के लिए ऐसे ही बालों में छोड़ूंगी एंड कल सुबह मॉर्निंग में वॉश करूंगी। तो आप इस तरीके से ऑयल लगाइए बालों में तो आपकी बाल की ग्रोथ, वॉल्यूम, लेंथ सब कुछ धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। और आप इसको ट्राई कीजिए, 2-4 वीक तक ट्राई करिए, 1 महीने तक, और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप लोगों के लिए ये कितना हेल्पफुल था। मुझे तो 100% इसका रिजल्ट मिला और मेरे बाल काफ़ी अच्छे हो गए हैं। और आप भी ट्राई कीजिए, आपका भी 100% मुझे लगता है ऐसा कि आपका बाल काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। अगर फिर भी नहीं ठीक हुआ तो मैं और भी टिप्स लेकर आते रहूँगी आप लोग के लिए। वैसे 98% तक है कि ये सभी लोगों को सूट करेगा। ओके, तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि जिसको भी मतलब हेयर फॉल के, आजकल तो लगभग सभी को हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, तो इस वीडियो के थ्रू उनका काफ़ी हद तक प्रॉब्लम कम हो जाएगा और काफ़ी हेल्प मिलेगी उनको। और आप ये ग्लिसरीन और Sorry, नारियल का तेल जो है उसको आप फेस पे, बॉडी पे भी बॉडी लोशन की तरह अप्लाई कर सकते हो, बट गर्मियों में नहीं, ठंडियों में आप अप्लाई कीजिएगा। ओके, ठंडियों में अप्लाई करोगे तो आपका जो ड्राइनेस होता है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा और आपके बाल काफ़ी अच्छे हो जाएंगे धीरे धीरे, आपका स्किन भी बहुत अच्छा हो जाएगा। तो ऑयलिंग आपको इस तरीके से करनी है, रात भर के लिए बालों में ऑयल को छोड़ देना है एंड सुबह मॉर्निंग में आप इसको वॉश कर सकते हो। जो शैम्पू आप यूज करना चाहते हो कर सकते हो। मैं यहाँ पे हेड एंड शोल्डर यूज करती हूँ। कैसे यूज करती हूँ और क्या मिक्स करोगे आप शैम्पू में तो आपका हेयर फॉल काफ़ी हद तक कम हो जाएगा, वो भी बता दूँगी मैं नेक्स्ट वीडियो में। तो I hope कि आज का वीडियो आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही हो। ट्राई कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मेरा hairstyle का वीडियो देखने के लिए मेरे फर्स्ट चैनल पे जरूर जाइएगा। जैसे आपने फर्स्ट चैनल को सपोर्ट दिया, प्यार दिया, उम्मीद करती हूँ कि इस चैनल पे भी आप वैसे ही बने रहोगे और मुझे ऐसे ही सपोर्ट करोगे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ और नेक्स्ट टिप्स के साथ। बहुत सारी सीक्रेट्स हैं जो आप लोगों के साथ, ब्यूटी सीक्रेट्स जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करते रहती हूँ। आप लोग के सपोर्ट अगर आप लोग का रहेगा ऐसे ही तो मैं और भी अच्छी अच्छी टिप्स जो मैं यूज़ करती हूँ, ट्राई करती हूँ और मुझे उसका रिजल्ट मिलता है तभी आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। रिजल्ट बेनिफिशियल होगा, फ़ायदा करेगा या नुकसान करेगा, ये भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी मैं आगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। ये आप किसी भी मेडिकल स्टोर से या फिर किसी भी कॉस्मेटिक दुकान से ले लीजिएगा, दोनों लेना है एंड आपको यूज करना है और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। Thanks for watching, love you all, take care, bye bye.